सभी मित्रों को नमस्कार। Mantra Jadibuti gyan channel में आप सभी का स्वागत है। आज मित्रों आपके लिए मैं बहुत ही आसान और बहुत ही ज़बरदस्त सा नुस्खा लेके आया हूँ और मात्र ये केवल तीन जड़ी बूटियों से ये नुस्खा बनेगा, लेकिन ये समझ लीजिए ये बहुत ही पॉवरफुल नुस्खा है। ठीक, बहुत से लोग ज़्यादा जड़ी बूटी वाले फार्मूले नहीं बना सकते हैं। ठीक, और इसमें बस शर्त यही है कि जड़ी बूटी साफ़ ओरिजिनल ज़्यादा पुरानी ना हो। इस नुस्खे के फ़ायदे में नुस्खा बताने से पहले बता दूँ, इस नुस्खे के ये फ़ायदे हैं। बस खाली ये धात का रोगी नहीं ले, जिनके शरीर में वीर की कमी हो चुकी है, वीर एकदम पानी की तरह पतला हो गया है और टाइमिंग की कमी है, उनके लिंग में तनाव नहीं आता है, हमेशा ढीला रहता है या करते करते ढीला पड़ जाता है। ठीक, इन सब की प्रॉब्लम के लिए ये बहुत ही अचूक दवा है और ये इसमें वीर बढ़ता है बहुत तेज़ी से और वीर गाढ़ा होता है। ठीक, और बहुत से लोगों को देखिए ज़्यादातर क्या होता है, शरीर में वीर की कमी की वजह से ही स्टैंडिंग पावर नहीं होती। बहुत से लोगों को करने के बाद बहुत थकान महसूस होती, बदन टूटता है, दोबारा मन नहीं बनता है, दोबारा तनाव नहीं आता है, जल्दी तैयार नहीं होते हैं, उसमें ये बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा करेगा और ताकत बहुत भरपूर शरीर में ये भर देगा, मर्दाना ताकत और शरीर में भी ताकत होगा। ठीक, बहुत ही ज़बरदस्त पावर आएगी और इंतसार तनाव बहुत एकदम समझ लीजिए पत्थर की तरह स्टैंडिंग पावर इसमें आएगी। बहुत ही ज़बरदस्त ये नुस्खा है। बस खाली धात और नाइट फॉल के रोगी मत इस्तेमाल करें जिनको चिपचिपा पानी आता है। तो नुस्खे की तरफ बढ़ते हैं। नुस्खा में ये देखिए कौंच बीज है, इसको आपको दूध में शुद्ध करना है। ये कौंच बीज ही एक ऐसी चीज़ है कि ये समझ लीजिए देसी वियाग्रा इसको कहा जाता है। वियाग्रा ये बहुत ही भरपूर मात्रा में वीर को गाढ़ा करता है और जोश पैदा करता है लिंग में, बहुत ही भरपूर तनाव देता है। और ये है उटंगन बीज। उटंगन बीज की तो समझ लीजिए तारीफ़ जितनी भी की जाए उतनी कम है। ये समझ लीजिए मर्दाना ताकत की जिस दवाओं में ये पड़ गया, समझ लीजिए उस दवा में जान आ जाती है। इतनी पावरफुल ये चीज़ है। अगर इसको अकेले ही अगर मिश्री मिला के अगर दो से तीन ग्राम का सेवन एक महीने तक बंदा कर ले और उससे पहले वीर अपना देख ले कितना पतला है, उसके बाद वो देखे वो खुद हैरान हो जाएगा। ठीक, तो इसमें एक चीज़ मैंने धूप में थोड़ा नमी थी सुखाने लाया हूँ, मैं नुस्खा कुछ तैयार करने जा रहा था तो मैंने कहा भाई लोगों को बता दूँ, ये समझ लीजिए क्लिनिकों में अगर ये किसी को अगर ये नुस्खा मिल जाए तो समझ लीजिए मुंह मांगी कीमत लेंगे वो लोग। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं।
आपको 50 ग्राम कौच बीज लेना है और 50 ग्राम उटंगन के बीज लेना है और 50 ग्राम सतावर लेना है। ठीक, उटंगन के बीज में देखिए ये साफ़ सुथरा एकदम होना चाहिए। छिलका विलका इसका मैंने बहुत छाना था, ये महंगा थोड़ा पड़ता है, उसमें गंदगी ज़्यादा होती है। और सतावर लेना है। तीनों चीज़ें बराबर मात्रा में लेके एकदम कूट पीस के एकदम बारीक पाउडर बना लें। इसको सुबह शाम अगर चाहें तो 50 ग्राम मिश्री भी मिला सकते हैं। सुबह शाम आधा आधा चम्मच तीन से पाँच ग्राम गाय के दूध से लेना है। सुबह खाली पेट और शाम को नाश्ता खाने के दो घंटे पहले।